नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पे। बेटा आज से हम लोग शुरू करने वाले हैं EXPENDITURE METHOD, ठीक है। तो आइए बेटा शुरू करते हैं हम लोग EXPENDITURE METHOD के बारे में आज पढ़ना। तो देखिए बेटा, EXPENDITURE METHOD में होता क्या है। पहली बात तो ये कि EXPENDITURE METHOD में आप लोगों को सबसे पहले कैलकुलेट करना होता है बेटा जीडीपी एमपी। जीडीपी एमपी हर एक मेथड में अलग तरीका होता है कैलकुलेशन का, याद रखिएगा इस चीज़ को। इस मेथड में आप लोगों को सबसे पहले क्या कैलकुलेट करना होता है बेटा, जीडीपी एमपी। याद रखिएगा क्या कैलकुलेट करना होता है बेटा, जीडीपी एमपी। ये जो जीडीपी एमपी है बेटा, ये किस तरीके से कैलकुलेट होगा ये पता है आप लोगों को? नहीं पता तो देखिए मैं बताता हूँ आप लोगों को। पहली चीज़ जो इसके अंदर आप लोगों की आती है वो होती है private final consumption expenditure. Private final consumption expenditure क्या होती है बेटा? Private final consumption expenditure लिख देता हूँ मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। ओके, बात कर रहे हैं EXPENDITURE METHOD की, तो हर जगह पे क्या लगेगा, एक्सपेंडिचर लगेगा। दूसरा बेटा आप लोगों की इसके अंदर जो चीज़ आती है वो होती है आप लोगों की गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। क्या होती है बेटा? गवर्नमेंट, शॉर्ट में लिख देता हूँ बेटा मैं आप लोगों के लिए, गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। क्या बेटा? Government final consumption expenditure. Okay, GDP MP हम कैलकुलेट करते हैं चार तरीके, चार चीज़ों की मदद से। पहली क्या होती है? प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। दूसरी क्या होती है? गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन, बताइए, एक्सपेंडिचर। याद रखेंगे इस चीज़ को आप लोग, कोई दिक्कत परेशानी बोलिए। अगली चीज़ आप लोगों की इसके अंदर आती है बेटा गो इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर जिसको हम लोग कहते हैं, इसका दूसरा नाम होता है gross domestic capital formation. Investment expenditure इसको कहते हैं, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। इसका दूसरा नाम क्या होता है बेटा? Gross domestic capital formation. याद रखिएगा इस चीज़ को बेटा। अगली चीज़ जो इसके अंदर आती है बेटा वो होती है आप लोगों की नेट एक्सपोर्ट। नेट एक्सपोर्ट आप लोगों को पता ही होगा कैसे निकालते हैं, एक्सपोर्ट माइनस में इंपोर्ट करके, एक्सपोर्ट माइनस में करके इंपोर्ट करके हम लोग निकाल लेते हैं क्या बेटा, आप लोगों का नेट एक्सपोर्ट निकाल लेते हैं। ठीक है बेटा। तो अब देख लेते हैं कि ये प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर क्या होता है। Private, private final consumption expenditure, private final consumption expenditure आप लोगों का क्या होता है? प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर क्या होता है बेटा? देखिए भाई, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर वो होता है जैसे कि आप लोग जो खर्चा करते हैं, एक हाउस होल्ड जो खर्चा करता है गुड्स और सर्विसेज पे, वो किसमें आता है? प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में। ठीक है बेटा, इस बात को याद रखिएगा। It refers to, it refers to expenditure, it refers to expenditure on, पता है किस किस पे? गुड्स एंड सर्विसेज।
by household. याद रखिएगा इस चीज़ को, जो आप लोग खर्चा करते हैं गुड्स और सर्विसेज वो कहाँ पे आता है, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। पहली बात तो ये ज़्यादातर आप लोगों को क्वेश्चंस के अंदर दिया हुआ होगा आप लोगों का प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। कभी कभी एकदम टीचर एकदम तेज हो, सोचे भाई आज तो बच्चे को एकदम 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 परेशान कर देना है क्वेश्चन के अंदर, तो कभी कभी क्या करेगा आप लोगों को बोलेगा कि आप लोगों को बोल देगा कि भाई आप लोगों की पर्सनल इनकम दी हुई है, पर्सनल इनकम आप लोगों को दी हुई होगी, ठीक है, और कहेगा आप लोगों की सेविंग दी हुई है आप लोगों को, ठीक है। तो आप लोगों को पता नहीं है इनकम माइनस में सेविंग करेंगे तो आप लोगों को क्या मिल जाएगा, एक्सपेंडिचर, और वो क्या होगा, वो यही होगा, ठीक है। कभी कभी बाय चांस ऐसा होगा कि टीचर ऐसा करेगा, ठीक है, वरना क्या होगा आप लोगों को सीधे सीधा बोल देगा प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर क्या होता है, ठीक है, क्या वैल्यू दी हुई है उसकी, ये सीधे सीधा आप लोगों को बता देगा। अगली चीज़ बेटा मैं अगर बात करूं वो होती है आप लोगों की इसके अंदर क्या बताया था अभी अभी आपको मैंने बताई है, government final consumption expenditure, government final consumption expenditure, हाँ या ना बताया था आप लोगों को। देखिए इसमें क्या होता है आप लोगों का, किसकी बात कर लेते हैं हम लोग। अच्छा, गवर्नमेंट बहुत सारी चीज़ों पे खर्चा करती रहती है, गवर्नमेंट बहुत सारी चीज़ों पे खर्चा रह-, करती रहती है आप लोगों के लिए, देश के हित के लिए, हैं, कभी कुछ बनाती है कभी कुछ करती है, है ना, तो काफ़ी सारे काम गवर्नमेंट करती रहती है। तो ये जो होता है ये होता है बेटा it refers to, it refers to बेटा एक्सपेंडिचर, खर्चा on goods and service by government. Okay, याद रखिएगा इस चीज़ को, इस बात को आप लोग याद रखेंगे, कोई दिक्कत। और बेटा इट, इसके अंदर तीन चार चीज़ें आती हैं, वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। इट कंसिस्ट ऑफ किस किस चीज़, कौन कौन सी चीज़ें होती हैं जिनके ऊपर गवर्नमेंट खर्चा करती है। ये कंसिस्ट ऑफ होती है किस किस चीज़ का बेटा। देखो पहली चीज़ जो आ जाती है बेटा, एक चीज़ बताइए, गवर्नमेंट की बहुत सारी नौकर चाहे नौकर लोग होते हैं कम गवर्नमेंट के, है ना भाई, एक तरीके से आप लोग के एमएलए एमपी जितने भी होते हैं सब गवर्नमेंट के क्या कहते हैं का अंदर काम करने वाले लोग होते हैं। या काफ़ी सारे आप लोगों ने सुना होगा इस डिपार्टमेंट में प्यून काम कर रहा है, इस डिपार्टमेंट में वो क्या कहते हैं पर्चियाँ काटता है, हैं, फीस क्या कहते हैं फाइन्स कलेक्ट करते हैं, बहुत सारी नौकरियाँ होती है गवर्नमेंट के अंडर में, है ना। तो उन सबको क्या मिलता है बेटा, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय, है ना, कंपनसेशन मिलता है, याद है आप लोगों को, कंपनसेशन मिलता है। तो वो कंपनसेशन कौन देता है, गवर्नमेंट देती है। दूसरा चीज इसके अंदर आती है बेटा परचेज। देखिए भाई गवर्नमेंट क्या करती है, काफ़ी सारी चीज़ें परचेज करती है बाहर के देशों से, बाहर के देशों से परचेज करती है, ठीक है, और कुछ चीज़ें माइनस भी करती है। पता है ये बात आप लोगों को, पता होगी ये बात तो। परचेज आप लोगों की दो तरीके से हो सकती है बेटा, या तो परचेज हमारे देश से भी हो सकती है, ठीक है, या तो बाहर से भी हो सकती है, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने बोला था कौन सी परचेज है, बाहर के देश से परचेज है। परचेज माइनस में क्या कर देंगे, सेल्स, तो आप लोगों को मिल जाएगी आप लोगों की, बताइए नेट मिल जाएगा आप लोगों को वैल्यू कि आप लोगों की क्या होनी चाहिए, क्या आप लोगों ने करेक्ट माल जो बाहर पे, बाहर बाहर की तरफ आप लोगों का खर्चा हुआ है, बाहर से आपने कितना माल खरीदा है, नेट क्या हुआ है आपका खर्चा, ये पता चल जाएगा। अगर आप बाहर से खरीदा हुआ माल माइनस में बाहर बेचा हुआ माल को माइनस कर देंगे, दोनों को डिफरेंस निकाल देंगे, तो आप लोगों को पता चल जाएगा कितना आप लोगों ने खर्चा किया है बाहर के देशों से कंजम्पशन पे, ठीक है। अगला परचेज आता है आपका क्या, डोमेस्टिक से, हमारे देश में जो माल बना हुआ है, ठीक है, उसी को खरीद लिया है ना, गवर्नमेंट ऐसा करती है, कुछ माल माल से बाहर से मंगाती है, कुछ माल अपने देश में देश की मार्केट से खरीद लेती है, है ना। तो ये सब चीज़ें आती हैं बेटा इसके अंदर, याद रखिएगा आप लोग। अगली पॉइंट जो बेटा इसके अंदर आप लोगों का आता है वो होता है आप लोगों का क्या, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। क्या होता है बेटा, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। देखो बेटा मैं आप लोगों को पहले ही बता दूं कि इन सब में से सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जिसके ऊपर बनते हैं वो होता है इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। मतलब टीचर यहीं पे घुमाता है सब बच्चों को। हर एक क्वेश्चन अगर आप एग्जाम आइडिया उठाएंगे, आप you like उठाएंगे, तो आप लोगों को दिखेगा कि इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर के अंदर टीचर क्या करते हैं, क्वेश्चंस में बच्चों को घुमा देते हैं, ठीक है। देखिए भाई इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर जो आप लोगों का आता है, आल्सो नोन एज, उसका दूसरा नाम क्या होता है आप लोगों का, gross domestic capital formation. Gross domestic capital formation इसका बेटा दूसरा नाम होता है, याद रखिएगा इस चीज़ को, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन इसका दूसरा नाम बेटा होता है, याद रखेंगे आप लोग, कोई दिक्कत तो नहीं होगी आप लोगों को इसके अंदर, ठीक है बेटा। ये दो पार्ट्स में बेटा डिवाइडेड होता है, एक होता है इसके अंदर gross fix capital formation, gross fix capital formation, gross fix capital formation इसके अंदर बेटा आप लोगों की आती है, इसके अंदर आप लोगों की फिक्स कैपिटल आ जाती है, जितनी भी फिक्स चीज़ें होती हैं आप लोगों की। दूसरी तरफ आप लोगों का आता है इसके अंदर इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। क्या आता है बेटा, इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट आप लोगों का इसके अंदर आता है। इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट मैंने आप लोगों को बताया भी हुआ है पहले की क्लासेस में कि ये होता है आप लोगों का चेंज इन स्टॉक, याद रखेंगे आप लोग, भूलेंगे तो नहीं, बोलिए। इसका मतलब क्या होता है, क्लोजिंग स्टॉक माइनस में ओपनिंग स्टॉक। क्या होता है, क्लोजिंग स्टॉक माइनस में ओपनिंग स्टॉक। इसका दूसरा नाम ये भी कह सकते हैं कि ये क्या होगा, चेंज इन स्टॉक होगा बेटा। कोई दिक्कत परेशानी है तो बताइए। यहाँ पे बेटा जो आप लोगों की ग्रोस फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन है, इसके अंदर आप लोगों की क्या आती है, फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट आती है। क्या आती है बेटा, फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट आप लोगों की इसके अंदर आती है, याद रखेंगे आप लोग, कोई दिक्कत परेशानी बताइए। है फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट्स होती है, it can be, ये जो होती हैं क्लासीफाई हो सकती है दो तीन तरीकों से, दो तीन चीज़ों में पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, और भी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन मैं आपको बेसिकली तीन चीज़ें ही बताऊंगा। It can be classified, देखिए तीन टाइप से हो सकती हैं, बिजनेस, ठीक है, और पब्लिक। बिजनेस में जैसे कि आप बिल्डिंग्स खरीदते हैं, मशीनें खरीदते हैं, वो सब आ सकती हैं इसके अंदर। पब्लिक, गवर्नमेंट काफ़ी सारे पब्लिक के लिए खर्चे करती है, वो इसके अंदर आ सकते हैं। अगला बेटा हो सकता है रेसिडेंशियल, आप अपने लिए रहने के लिए घर बना रहे हैं, है ना, रेसिडेंशियल बनाया जा रहा है, ठीक है, तो वो सब चीज़ें होती हैं फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन के अंदर, ग्रॉस फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन के अंदर। अगर आप इन दोनों चीज़ों को ऐड कर देंगे, ग्रॉस फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन और इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट को ऐड कर देंगे, तो आपको क्या मिल जाएगा, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन, यानी कि आप लोगों को मिल जाएगा क्या, इन्वेंट्री इन, क्या कहते हैं, आप लोगों को क्या मिल जाएगा, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर आप लोगों को निकल जाएगी आप लोगों की वैल्यू, ठीक है। तो बेटा अभी भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि इसमें और भी चीज़ें हैं जो टीचर घुमा सकता है आप लोगों को। देखिए कैसे घुमाता है टीचर इसके अंदर। देखिए कभी कभी वो क्या करेगा, आप लोगों को बोलेगा भाई आप लोगों को दिया हुआ है नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन दिया हुआ है, नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन दिया हुआ है, ठीक है, आपको इसकी वैल्यू दे देगा, आपको निकालना पड़ेगा ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन। तो आप कैसे निकाल सकते हैं, आपको एनडीसीएफ की वैल्यू दी हुई होगी, ग्रॉस इज इक्वल टू में नेट बेटा कब होता है, डीसीएफ तो बराबर ही है दोनों के दोनों, ग्रॉस इज इक्वल टू में नेट कब होता है, जब प्लस में डेप्रिसिएशन होता है। या कभी कभी क्या करेगा आप लोगों को, वो बोलेगा कि आपको दिया हुआ है gross domestic fix capital formation आप लोगों को दे देगा, ठीक है, और आप लोगों को इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट आप लोगों को दे देगा। ये दो वैल्यूज आपको दे देगा और बोलेगा फिर आपको क्या निकालना पड़ेगा, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन आप लोगों को यहाँ पे निकालना पड़ेगा। कैसे निकालेंगे आप लोग, G D F C F को प्लस करके आई आई के साथ। कोई दिक्कत परेशानी तो बताइए, ऐसा टीचर आप लोगों को करने पे मजबूर कर देगा। कभी कभी तो और भी दिक्कत पैदा करेगा, वो कहेगा भाई आपको दिया हुआ है net domestic fix capital formation आप लोगों को दे देगा और दे देगा आई आई, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले क्या करना पड़ेगा, G D F C F निकालना पड़ेगा, है ना, इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी। और आपको क्या पता है N D F C F मतलब net domestic fix capital formation आप लोगों को पता है, निकालना क्या है, gross domestic fix capital formation. तो क्या करना पड़ेगा, ग्रॉस इज इक्वल टू में नेट का होता है जब प्लस में डेप्रिसिएशन होता है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, जी डी सी एफ निकालने के लिए ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन यानी कि क्या कहते हैं आप लोगों की इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप लोगों को प्लस करना पड़ेगा क्या क्या, G D F C F gross domestic fix capital formation plus में इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट आप लोगों को प्लस करना पड़ेगा। ये दो तीन पॉइंट्स है जिसके ऊपर क्वेश्चंस टीचर बना सकता है, याद रखिएगा इस चीज़ को। और अगला बेटा आप लोगों का पॉइंट जो आता है वो होगा आप लोगों का, देखिए वो आप लोगों का पॉइंट होगा क्या, नेट एक्सपोर्ट। क्या होता है बेटा, नेट एक्सपोर्ट होता है, ठीक है, याद रखेंगे इस चीज़ को, कोई दिक्कत परेशानी। इसको कैसे निकालते हैं, एक्सपोर्ट माइनस में इंपोर्ट करके। कैसे निकालते हैं, एक्सपोर्ट माइनस में इंपोर्ट करके निकालते हैं। कोई दिक्कत परेशानी है तो बताइए, है ना, ये आप लोगों को पता ही है, बचपन से आप लोग यही पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। और बेटा सेकंड पॉइंट, अभी तक आप लोगों ने सबसे पहले क्या निकाला है बेटा, मैंने क्या बताया था आप लोगों को, फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग क्या निकालते हैं, सबसे पहले क्या निकालते हैं आप लोग, जीडीपी एमपी आप लोग इसके अंदर निकालते हैं, हाँ या ना, याद है आप लोगों को, मैंने बताया था। देखो बेटा आप लोगों ने जीडीपी एमपी निकाल लेंगे किस किस को प्लस करके, बताइए, private final consumption expenditure plus करके हैं, और आप लोगों का दूसरा था इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर करके प्लस गवर्नमेंट, है ना, गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर होता था, गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, भूल गए आप लोग। अगला क्या था, नेट एक्सपोर्ट, ये प्लस करके आप लोगों को क्या मिल जाएगा, जीडीपी एमपी। अगला आप लोगों को निकालनी पड़ेगी एनएनपीएफसी यानी कि National Income. आप लोग कैसे निकालेंगे, जीडीपी एमपी की मदद से निकालनी। जीडीपी एमपी की वैल्यू आप लोगों को पता ही है, Net is equal to में ग्रोस कब होता है? जब माइनस में डेप्रिसिएशन होता है बेटा। National product is equal to में डोमेस्टिक प्रोडक्ट कब होता है? जब प्लस में एन एफ आई ए मतलब net factor income from abroad आप लोगों का बेटा होता है। Factor cost is equal to में मार्केट प्राइस बेटा कब होता है? Factor cost is equal to में मार्केट प्राइस कब होता है? जब माइनस में नेट इनडायरेक्ट टैक्स क्या हो, होता है, ठीक है। नेट इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है? इनडायरेक्ट टैक्स माइनस में सब्सिडी बेटा ये होता है। I hope कि जो मैंने आप लोगों को बताया है वो क्लियर होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, पक्का। तो बेटा मैं आप लोगों से मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में। Till then tata bye bye.